चैनल ओफ्टेविस और आज हम लोग जो है जीके का कुश्यन जोन इंडिया का फिफ्थ सेशन जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं तो लेट स्टार्ट तॉस्ट पूश्यन है हमारे पास जो भारत में मेट्रो सरपथम कहा चली थी तो अगर भारत में मेट्रो की बात की जाए तो भारत में सर्थ मेट्रो जो है वो कॉलकता के अंदर चली थी कॉलकता जो है वो वेस्ट पिंगॉल की राजधानी है और जो कॉलकता है वो किस नदी के किनारिस्तित है हुगली नदी के किनारिस्तित है और इसी होगली नदी के उपर एक हमारे इंडिया का सबसे पहला केंटी लिवर ब्रिज जो था वो बनाया गया है तो ये कोशन जो हैं यहां से important बनते हैं इसमें एक और कोशन important बनता है कि भारत में Metro Man के नाम से किसे जाना जाता है अगर आप बात करें भारत में Metro Man तो Metro Man E. सिरीधरन इंजिनियर हैं जिनोंने Metro का जो इंजिनिरिंग डिजाइन था वो किया था तो E. सिरीधरन को इंडिया का Metro Man के नाम से भी जाना जाता है नेक्स कुशन है हमारे पास भारत में राश्टरी आपदा प्रबंदन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है तो NDMA National Disaster Management Authority आप से कुशन पुछा जा सकता है कि तो हमारे जो परधान मंत्री हैं वो ही हम इसके जो है अध्यक्ष होते हैं इसके चेर्मेन होते हैं अगर NDMA की बात की जाए National Disaster Management Authority तो यह 2005 के अंदर जो था इसे बनाया गया था और इसका हेड़क्वाटर कहां है न्यू दिल्ली इंडिया के अंदर भारत में रेल का अरम किस सन में हुआ तो भारत में रेल का अरम 1853 के अंदर हुआ था और जो पहली ट्रेन हमारी चली थी वो बॉम्बे टू ठाने चली थी जी 1853 नेक्स कोशन है सते से सते पर मार करने वाली पहली मिसाइल कौन सी है देखिए सर्फिस टू सर्फिस से ऐसे कहते हैं कि सर्फिस टू सर्फिस टेक्टिक मिसाइल हमारे पास कौन सी है तो surface to surface जो हमारे पास first missile थी वो है जी पृत्वी अब इसके पृत्वी के अलग-लग versions हमारे पास आगे हैं पृत्वी 150, पृत्वी 250, पृत्वी 350 एक Navy का वर्जन है एक Air Force का वर्जन है और एक हमारे पास Indian Army का वर्जन है उसी तरह सते से सते पर वार करने वाली एक और missile है हमार इस अगनी तो यह दोनों हमारे पास surface to surface वार करने वाली missile से अब यहाँ पर कोशन यह पूचा गया था कि पहली सते से सते पर मार करने वाली missile कौन सी है तो right answer is पृत्वी नेक्स कोशन है हमारे पास भारत में विवानों का आगमन कब हुआ तो भारत में विवानों का आगमन 1911 में हुआ था सन 1911 देखे 1911 हिस्ट्री में काफी important रहता है 1911 इसलिए important है कि 1911 में ही हमारी जो capital थी वो दिल्ली मनाई गई थी से पहले हमारी जो capital थी वो कलकत्ता थी 1911 में ही दिल्ली दरबार हुआ था और 1911 में ही जो बगाल का विवाजन था उसे रद किया गया थो 1911 इसलिए हमारे पास important date है history के अंदर नेक्स कोशन है भारत में वीरता के लिए दिये जाने वाला सर्वत्य प्रोषकार कौन सा है तो भारत में वीरता के लिए दिये जाने वाला सर्वत्य प्रोषकार है जी परमवीर चक्र परमवीर चक्र को हमारे सविधान ने 26 जनवरी 1950 को को डॉट किया था और परमवीर चक्र जो है वो हाइस्ट गलेंटरी अवार्ड है जी बेटल फील्ड के अंदर की लडाई के दुरान जो सबसे बड़ा अवार्ड दिया जाता है तो पहले विजेता परमवीर परमवीर चक्र के जो थे वो थे मेजर स्वामनाथ शर्मा उनको सबसे पहले परमवीर चक्र से समायत किया गया था और जो अंतिम में जिने परमवीर चक्र से समायत किया गया है वो है हमारे पस विक्रम बत्रा 1999 कारगिल युद के लिए उन्हें परमवीर चक्र जो है दिया ग आपने बहादुरी दिखाई है तो आपको सबसे जो highest award मिलता है वो मिलता है जी अशोग चक्र नीर्जा बनोट पहली female थी जिन्हें अशोग चक्र से सम्मानित किया गया था नेक्स कुशन हमारे पास है भारत में सती प्रथा कब प्रतिबंद की गई थी तो भारत में सती प्रथा 18.59 के अंदर जो है इसे प्रतिबंद के लगाया गया था लौड विलियम बेनेटिक्ट और राजा राम मोहन राए ये दो important prominent leaders हैं जो सती प्रथा के लिए जाने जाते है नेक्स कुशन है हमारे पास भारत में सबसे अधिक ठंड की सस्थान पर पड़ती है तो भारत में सबसे अधिक ठंड जो है वो लिख के अंदर पड़ती है ले लदा को अभी हम लोगों ने UT के अंदर रख दिया है तो हमारे मैंने पहले भी आपको बताया था कि हमारे पास लिया गया तो अब हमारे पास जो टोटल यूटीज है वो कितनी आ गई है एट जो है टोटल यूटीज हो गई है ले लदा को जो हम लोगों ने यूनिन टरिटरी बनाया था ये 30 अक्टूबर 2019 को ये हमने किया था और इसी दिन 30 अक्टूबर को सदावल्ल भाई पतेल जी का वह में मिलता है गोल्ड का जो सिंबल है वो एयू होता है और गोल्ड का जो असली नाम है तो गोल्ड को औरम के नाम से जना जाता है भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है तो भारत में सबसे पहले सूर्य के अगर बात की जाए तो वो अरनाचल परदेश के अंदर सबसे पहले सूरी जो है वो निकलता है नेक्स कोशन है हमारे पास भारत में सबसे पुरानी परवत शिंखला कौन सी है तो भारत में सबसे पुरानी परवत शिंखला जो है वो अरावली हिल्स है जो की राजिस्थान के अंदर पड़ती है अरावली हिल्स के उपर ही माउंट अबू है और माउंट अबू का हाइस्ट पॉइंट जो है गुरू शिकर है तो कुशन पूछ लिया जाता है कि अरावली हिल्स का सबसे हाइस्ट पॉइंट कौन सा है तो याद रखे जी गुरू शिकर अरावली परवत के उपर पर माउंट अबू आर माउंट अबू का जो हाइस्ट पॉइंट है that is गुरु शिकर है जी नेक्स कोशन है भारत में सबसे बड़ा बोध स्तूपा कहां है तो भारत का जो सबसे बड़ा बोध स्तूपा है that is केसरिया स्तूपा जो कि बिहार के अंदर स्तित है बोध धर्म को जो प्रतीक है भारत में सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है तो भारत में सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो जामा मस्जिद है जो कि शा जहां ने बनाई थी दिल्ली के अंदर 1656 के अंदर जामा मस्जिद दिल्ली शा जहां द्वारा ये निर्मित है भारत में सबसे लंबा रेलमार्क कौन सा है तो सबसे लंबा रेलमार्क जो है भारत में वो है तिबुडुगर, गन्याकुमारी और विवेक एक्स्प्रेस के नाम से इसे जाना जाता है नेक्स कोशन है हमारे पास भारत में सबसे लंबी सड़क है देखे सबसे लंबी सड़क जो है उसे जीटी रोड कहा जाता है ग्रांड ट्रंक रोड और अगर आपसे नेच पूछ लिया जाए नैशनल हाइवे पूछ लिया जाए तो पहले नेच 7 हुआ करता था अब उसका न मूम रूल की स्तापना 1916 के अंदर एनी बसंत और बाल गंगाधर तिलक जीने की थी एनी बसंत इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनी बसंत नैशनल इंडिनेशनल कॉंगरेस की पहली महिला अध्यक्ष भी रह चुकी है नेक्स कोश्चन है हमारे पास भारत में सरप्र अंदर या जनक किसे कहा जाता है चार्ल्स बाबाजेको भारत भारत के अंदर जनक भी कहा जाता है ठाइस भासा का प्रयोग किया जाता है भारत में सरव्टिक चावल उत्पाद्य बड़ा राजह ए वेस्ट बंगॉल की राजधानी कॉल도 कता खिस鍍नी के किना रिच्थ है कौन सा ब्रिज बना है तो इसके ब्रिज है जो कि भारत का पहला केंटी लीवर ब्रिज है वेस्ट बंगॉल के अंदर ही हमारा वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा भी बनता है वेस्ट बंगॉल के साथ ही लगता है इसको सुंदर्मन डेल्टा कहते हैं सुंदर्मन डेल्टा को सुंदर्मन डेल्टा क्यों कह जाता है क्योंकि यहां पर संदरी त्रीज बया जाते हैं इसलिए इसको सूंदर बंडल तके नाम से भी जाना जाता है भारत में सशरक्तरबलो का सरोच सेना पती कौन होता है तो राश्टपती होता है अभी जो जितने भी हमारे पास हमारी डिफेंस फोर्स हैं एर फोर्स नेवी और आर्मी इनका जो हैड है सुप्रीम कमांडर है वो हमारे कौन होते हैं राष्ट्रपती होते हैं और राष्ट्रपती ही जो है हमारे भारत के फर्स्ट सिटिजन होते हैं और इस टाइम पे श्री रामनात को विंद ज तो Lord Cornwallis जी को भारत में civil service सेवाओं का सुत्रपातक माना जाता है जी नेक्स कुछन है भारत में हरित क्रांती के जनक किने माना जाता है तो भारत में हरित क्रांती के जनक MS स्वामीनाथन जी को माना जाता है हरित क्रांती को भारत में लेके आने वले MS स्वामीनाथन जी थे उ उसी तरह वाइट operation या operation flood के लिए डॉक्टर वर्गिस कूरियन जी को माना जाता है भारत में इनका जनक भारत में हीरा की स्राज्य में पाया जाता है तो मंद्यपरदेश के अंदर सबसे जाता हीरा जो है पाया जाता है हीरा इस अलोट्रफिक फॉर्म आफ कार्मन नेक्स important लोग आप लोगों ने याद रखने हैं यहाँ पर जो answer दिया है that is C. राजा गोपालेचारी लेकिन इन्हीं के साथ दो और लोगों को भी जो है भारतरतन दिया गया था और एक साल के अंदर maximum तीन लोगों को ही जो है वो भारतरतन दिया जा सकता है तीन लोगों से जादा लोगों को भारतरतन नहीं दिया जा सकता तो C. राजा गोपालाचारी जो थे इन्हें एक भारतरतन मिला था उसके बाद C. V. रमन जी को जो है वो भारतरतन मिला था फिजिक्स के अंदर रमन एफेक्ट के लिए और इसी के साथ डॉक्टर S. राधा कृष्णन जी को भी ज सम्मानित किया गया था काफी कंफ्यूजिंग कोशन रहता है यह एक्जामस के अंदर तो आप लोगों को कभी भी कोशन आए तो अपने इन तीन लोगों का नाम जो है याल रखना है नेक्स कोशन है भारतरतन उस्ताद बिस्मिल्ला खां किस वाग्यंतर के वादन में विख भारतरतन से सम्मानित किया गया था भारतरतन भारत का सरवच अवार्ड है जी जो किसी भी फिल्ड में दिया जाता है भारतरतन से सम्मानित होने वाली पहली महिला इंद्रा गांधी जी थी जो कि हमारी पहली महिला प्रधान मंत्री भी रही है पहली महिला जिनोंने इलेक् सीनेशन हूई थी पॉलेटिकल मद्र हुआ था humorina 864 के अंदर और इनोह थे जो बार्तान दिया गया था वो 1972 के अंदर इनको भारत रतंस समानित किया घ्याएं भारत रतंस समानित होने वाले पहले संगीतकार रवी शंकर, पंडित रवी शंकर जी को जो है भारत माऊंट बेटन योजना के तहत बारत और पाकिस्तान का विवाजन हुआ था लोर्ड मांडवेटर ने भारत विवाजन की घोशना कब की गई थी तो उन्होंने 3 जून 1947 को जो है वो इसकी घोशना करती थी भारत विश्व कुप क्रिकेट का चैंपियन प्रतम बार किस वर्ष बना था तो 1983 के अंदर भारत जो था प्रतम बार विश्व क्रिकेट कप का चैंपियन बना था नेक्स कोशन है अमारे पास भारत सरकार अधिनियम 1919 का अधार क्या था देखिए अगर 1919 की बात की जाए तो उस टैम पे मोंटेक्यू टैम्सपोर्ड रिफॉर्म आया था इसका अधार इंडिन कॉंसिलेक्ट 1861 था नेक्स कोशन है भारत सरकार ने आवदा प्रबंदन अधिनियम को कब अधिनियम मित किया तो 2005 के अंदर इनों ने से अधिनियम मित किया था नेक्स कोशन है भारत सरवदिक शिक्षित राज्य कौन सा है तो भारत का सरवदिक शिक्षित राज्य केरल है हमारे पास नेक्स कोश ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी इसका जो पहला अधिवेशन था वो बॉंबे के अंदर हुआ था गुरु तेजपाल संस्क्रित कॉलेज था लेकिन ये अधिवेशन पहले पुने में होना था लेकिन पुने में कॉलरा फैलने की वज़ा से इसे हमने स्थानांत्रित ख अई जह वेगा हम आऐ होता है च आइह स्था नहीं जहां हो वह